हेलो बच्चों, जय हिंद, वेलकम बैक। जल्दी से सारे बच्चे एक बार कनेक्ट हो जाओ हमसे और डायरेक्शन का अपना पार्ट टू जो हमने जहां पर छोड़ा था उसको कंटिन्यू करते हैं। और बहुत मजेदार क्वेश्चन है आज की अपनी क्लास में, सारे बच्चे एक बार जल्दी जल्दी से जुड़ जाओ, बहुत धमाकेदार क्लास होने वाली है, है ना। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन अपनी क्लास का क्या है। एम एक नाम, देखो एक लड़का एम वॉक्ड ट्वेंटी, ओके देखो M walked 20 metre towards west, west की डायरेक्शन में एक एम नाम का लड़का है वो जाता है। Turn left and walk 20 metre, then he turn, then he turn right and walk 20 metre and again turn right and walk 20 metre. तो नाउ मुझे बता दो how far is M from his starting point. Starting point क्या होता है? जहां से तुम चलना स्टार्ट करते हो उसी को बोलते हैं स्टार्टिंग पॉइंट, और जहां पर खत्म करते हो यानी जहां पहुंच गए वो होता है एंडिंग पॉइंट। चलो स्टार्ट करते हैं। हमने कहा अगर इस पॉइंट से एम ने स्टार्ट किया होगा चलना, स्टार्टिंग पॉइंट शॉर्ट में लिख दे तो एसपी, और 20 मीटर टुवर्ड्स वेस्ट, वेस्ट किस डायरेक्शन में होता है? वेस्ट किस डायरेक्शन में होता है? तो इस डायरेक्शन में, तो 20 मीटर जाता है। ओके 20 मीटर। अगेन देखो टुवर्ड्स वेस्ट टर्न लेफ्ट, अच्छा इस साइड जा रहे थे तो एंटी क्लॉकवाइज मैंने बताया था कि जब भी जाते हो एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, उल्टा होता है ऐसे, और या फिर कह दो ऐसे जा रहे थे तो लेफ्ट नीचे की साइड, तो नीचे की साइड जाना है और 20 मीटर अगेन, तो नीचे जाओगे 20 मीटर अगेन चलना है। क्लियर? इसके बाद देखो क्या करना है, 20 मीटर देन टर्न राइट, अब यहां से राइट लेना है तुम्हें। अब ऐसे जा रहे थे तो राइट ये हो जाएगा, तो राइट की डायरेक्शन में जाना और कितना जाना है, ओनली 20 मीटर अगेन, तो ये 20 मीटर समथिंग जाता है। इसके बाद देखो क्या करना है, अगेन टर्न राइट, फिर से एक बार राइट लेता है और राइट लेने के बाद वो कितना जाता है, 20 मीटर, तो इस डायरेक्शन में जा रहे हो वेस्ट की, तो राइट कहां होगा, ऊपर की साइड, तो ऊपर की साइड राइट जाओगे और यहां समथिंग 20 मीटर हो जाएगा। इतनी बात क्लियर है? ये तो मैंने ड्रॉ कर दिया फिगर अपना। अब इस बात को समझो, अगर ये डिस्टेंस 20 है, ये डिस्टेंस 20 है, तो हम ये कह सकते हैं कि हम इसके पैरेलल आ गए, है ना, और इसके सामने आ गए जो पहले वाला ये रास्ता है। तुम ये देखो, मुझे बताओ इसके सामने अगर आ गए तो ये 20 मीटर और ये कितनी डिस्टेंस है, ये 20 है, तो हम कहेंगे ये भी तो 20 मीटर हो जाएगी। ये बात क्लियर है? तो 20 एंड 20। अब देखो इसके बाद पूछा क्या है, now how far in is M from his starting point. Starting point से वो कितनी दूरी पर है, तो स्टार्टिंग पॉइंट तो ये था, है ना, स्टार्टिंग पॉइंट तो ये था, और यहां आके वो क्या हुआ, एंडिंग पॉइंट जहां वो पहुंच चुका है। इसके इसके बीच की डिस्टेंस बतानी है, तो 20 ये और 20 ये, जो नीचे वाली 20 होगी वही तो ऊपर 20 हो जाएगी, तो 20 प्लस 20 कितना होता है, बोलोगे 40 मीटर। तो कितना आंसर आ जाएगा, 40 मीटर, बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। ओके, और मुझे भरोसा है कि बहुत अच्छे से समझ आया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत धमाकेदार ये भी क्वेश्चन है और मजा आने वाला है इस क्वेश्चन में, ठीक है। देखो क्या है question, Radhika went, Radhika went 50 metre की side south from her house. अपने घर से वो साउथ की डायरेक्शन में कितना जाती है, 50 metre, and then turn left, वहीं से जहां जा रही थी साउथ में वहीं से लेफ्ट की साइड टर्न होगी एंड वेंट 20 मीटर। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को करना। देखो अगर ये मान लेते हैं राधिका का हाउस होगा, ओके, राधिका अपने घर से किधर जाती है, 50 मीटर साउथ की डायरेक्शन में, यहां आई और 50 मीटर वो साउथ की डायरेक्शन में जाती। इसके बाद then left, जहां जा रहे थे जहां पहुंच गए वहीं से लेफ्ट, तो यहां पहुंचा होगा तो यहां से लेफ्ट ये होगा कि नहीं होगा, तो लेफ्ट की डायरेक्शन में टर्न होके 20 मीटर जाना है, तो 20 मीटर, ठीक है, 20 मीटर समथिंग ये हो गया। इसके बाद turning to north she went, अब जहां तुम जा रहे हो वहीं से नॉर्थ, तो नॉर्थ तो ऊपर की साइड होता है, देखो नॉर्थ कहां होगा, ये नॉर्थ है, ये तुम्हारा ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये साउथ, तो नॉर्थ ऊपर की साइड, तो ऊपर की साइड जाएगा और 30 मीटर कितना जाएगा, ओनली 30 मीटर, तो यहां समथिंग इतना जाएगा, ये 30 मीटर, ओके, ये डिस्टेंस हो गई। देखो 50 अगेन 20 एंड 50। अब पूछा क्या, in which direction is her house from this point. This point का मतलब इस वाले पॉइंट से, इस वाले पॉइंट से कह रहे हैं इन विच डायरेक्शन, उसका कौन सी डायरेक्शन में घर है, her home from this point, जहां वो पहुंच गया वहीं से बताना है कि उसका घर कौन सी डायरेक्शन में। तो यहां वो खड़ा होगा जो एंडिंग पॉइंट होगा, ठीक है, यहां से ये वाली डिस्टेंस हमें बतानी, डायरेक्शन बतानी। और ये डायरेक्शन कैसे बताएंगे ये भी क्लियर सुन लो। ये डायरेक्शन कहां बन सकती, इसको अगर बोलें तो इस डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, नॉर्थ वेस्ट, ओके, और इस डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं, क्योंकि ईस्ट और नॉर्थ के बीच की डायरेक्शन को नॉर्थ ईस्ट, ऐसे ही वेस्ट और नॉर्थ की डायरेक्शन के बीच को नॉर्थ वेस्ट, एंड इस साउथ और ईस्ट के बीच की डायरेक्शन को साउथ ईस्ट, और यहां हो जाएगा साउथ वेस्ट। हमें इस डायरेक्शन एंडिंग पॉइंट से बताना है उसका घर किस डायरेक्शन में है। तो यहां खड़े होके देखोगे तो हम जहां से देखते हैं वो पॉइंट ये वाला होता है, ओरिजिन पॉइंट, ये बीच का, और यहां से खड़े होके इस डायरेक्शन में देख रहे हैं तो ये डायरेक्शन का नाम क्या है, बोलोगे नॉर्थ वेस्ट। तो आंसर क्या आएगा, नॉर्थ वेस्ट। जो ऑप्शन नॉर्थ वेस्ट होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलो कर दें अगला सवाल। इसका आंसर देखते हैं, पहले तो तुम्हें देना है, हम वेट करेंगे ओनली 10 सेकंड 15 सेकंड का टाइम देते हैं और जल्दी से करना है। हम क्वेश्चन तब तक रीड कर रहे हैं। जो Naveen walk 30 metre towards east, Naveen जो है ईस्ट की डायरेक्शन में 30 मीटर जाता है। Then he turn right and walk 20 metre, जहां पर वो पहुंचा वहीं से राइट लेगा और 20 मीटर जाएगा। अगेन ही टर्न, फिर से वो एक टर्न लेगा, डायरेक्शन क्या होगी, राइट साइड में, एंड वॉक 30 मीटर। तो how far is the from starting point, starting point से वो कितनी दूर है। और बहुत इजी तो है लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और हमारे सैनिक और RMS जैसे जो तैयारी बच्चे करें ऐसे एकदम क्वेश्चन आते हैं। मैंने लास्ट टाइम अपनी reasoning की मैराथन जो चलाई थी, तुम्हें पता है, वहां से ही पेपर समझो पूरा छपा था। और मैं अभी जो करा रहा हूं बेसिक से, जिन बच्चों ने बेसिक से, जो भी बेसिक से स्टार्ट करेगा और जो लास्ट तक हमसे जुड़ेगा, मैं पक्का कहता हूं reasoning में फुल में फुल मार्क्स लेके आओगे। देखो इसको करते हैं solve. Naveen walk 30 metre towards east, जहां से खड़ा होगा वहीं से ईस्ट की डायरेक्शन में जाएगा और 30 मीटर जाना है उसे। Okay, then he turn right, जहां पर पहुंचा वहीं से राइट लेना है। तो यहां जा रहे थे ऐसे, तो राइट मेरा ये है, तो नीचे की साइड राइट आएगा और कितना, only 20 metre, only 20 metre. Again he turn, again he turn right and walk 30 metre. फिर अब साउथ की डायरेक्शन में जा रहे थे, देखो नीचे की साइड, वहां से राइट क्या होगा, वेस्ट की डायरेक्शन में राइट ये होगा, तो राइट की डायरेक्शन में जाना है और कितना जाना है, 30 मीटर। तो यहां पर समथिंग पहुंच जाओगे 30 मीटर। अब इस बात को समझना, बोला क्या है क्वेश्चन लास्ट में, how far is the from is starting point. Starting point से, ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये एंडिंग पॉइंट है, ठीक है। और starting point and ending point के बीच कितनी दूरी है, या ये बोल सकते हो कितनी दूरी पर खड़ा है, ठीक है। तो देखो अब इस बात को समझो, ये 30 मीटर और ये बीच में 20 थी, ये 30 थी। हम कभी भी ये नहीं करेंगे 30 प्लस 20 प्लस थर्टी करके एटी आंसर दे दें, बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। डिस्टेंस हमें शॉर्टेस्ट हमेशा बतानी होती है डायरेक्शन में, 90% 99% हमें डिस्टेंस कौन सी बतानी है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। जब तक वो ये नहीं कहेगा टोटल डिस्टेंस, जब वर्ड ऐड करेगा कि टोटल डिस्टेंस उसने कितनी ट्रेवल की, तब तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता, बट हमें टोटल नहीं पूछा, उसने पूछा है कि उसकी how far is the from his starting point, starting point से कितनी डिस्टेंस पर है, तो हम डिस्टेंस बता देंगे। तो ये वाली डिस्टेंस पर वो खड़ा हुआ है, ये वाली डिस्टेंस देख लो डॉट मैंने जो बनाया, इस डिस्टेंस के बीच की डिस्टेंस कितनी है, तो देखो थर्टी ये, थर्टी ये, हम कह सकते हैं जितनी डिस्टेंस ये इतनी डिस्टेंस, यानी उसके बीच की जो डिस्टेंस है वही डिस्टेंस यहां होगी। तो ये डिस्टेंस कितनी है देखो ट्वेंटी मीटर। क्यों ट्वेंटी मीटर? क्योंकि ये तीस और ये थर्टी और थर्टी, इनके बीच की ये डिस्टेंस ट्वेंटी इधर चला था, तो वापस यहां पर चेक करोगे तो जितनी ये होगी उतनी ये हो जाएगी, तो ये ट्वेंटी मीटर बिल्कुल करेक्ट है। हम ये कह सकते हैं starting point and ending point के बीच जो डिस्टेंस है वो कितनी होगी, तो ट्वेंटी मीटर होगी। आया समझ में? चलो क्या रेडी हो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए? तो देखो कितना धमाकेदार क्वेश्चन है, जल्दी से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या पूछा है देखो, बोला आ वॉक टेन मीटर नॉर्थ, एक लड़का कोई नॉर्थ की डायरेक्शन में टेन मीटर जाता है, देन ही टर्न राइट, वहां से राइट लेना है, राइट के बाद क्या करना है, and walk ten metre, ten metre right के बाद टेन मीटर अगेन चलना है, एंड देन टर्निंग लेफ्ट, वहीं से क्या करना है, लेफ्ट टर्न लेना है ईच टाइम। अब जो डिस्टेंस चलोगे हर एक टाइम क्या करोगे, लेफ्ट टर्न लोगे, पहले जाओगे फाइव मीटर, फिर फिफ्टीन मीटर, फिर फिफ्टीन मीटर जाना है। तो अब मुझे बता दो कि now how far is from his starting point, starting point से कितनी डिस्टेंस पे है। चलो जल्दी से स्टार्ट कर दो क्वेश्चन, जल्दी से सॉल्व करना स्टार्ट करो। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस पॉइंट को समझ लेना। लेकिन बोला क्या है, and then turning left each time, यानी हर एक टाइम वो लेफ्ट टर्न लेगा, वो डिस्टेंस जब चलेगा फाइव, फिफ्टीन एंड फिफ्टीन। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो एक पॉइंट है, यहां से उसने चलना स्टार्ट किया और टेन मीटर नॉर्थ, क्योंकि नॉर्थ कहाँ है, ऊपर की साइड, अभी बताया ये नॉर्थ है, इसके अपोजिट साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है। ओके, तो नॉर्थ की डायरेक्शन में टेन मीटर जाता है। ओके, एंड टर्न राइट, और वहीं से राइट लेगा तो राइट इस साइड हो जाएगा ना, तो राइट की डायरेक्शन में वो टेन मीटर, कितना, टेन मीटर। टेन मीटर जाने के बाद फिर बोला and turning his left each time, यहीं से वो क्या करेगा, लेफ्ट टर्न होगा। इस डायरेक्शन में जा रहे हो तो लेफ्ट ये वाला है, तो लेफ्ट ऊपर की साइड यानी एंटी क्लॉकवाइज है ना, तो लेफ्ट ऊपर की साइड, और पहले कितना जाएगा, ओनली फाइव। बोला भी था ना उसने कि ईच टाइम, ईच टाइम का मतलब हर एक टाइम में, तो हर एक टाइम में कितना जाएगा, ईच टाइम लेफ्ट तो जाएगा लेकिन फाइव पहले जाएगा, फिर फिफ्टीन, फिर फिफ्टीन, तो यहां से लेफ्ट, अब लेफ्ट यहां से ये वाला होगा तो इस साइड आओ और इस साइड फिफ्टीन जाओगे, टेन तो ये था, टेन से थोड़ा ज्यादा हो जाएगा तो समथिंग यहां तक, ठीक है, तो ये फिफ्टीन मीटर। फिर अगेन लेफ्ट, अब इस साइड डायरेक्शन में यानी नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन में जा रहे थे, वेस्ट से लेफ्ट देखोगे तो नीचे आता है साउथ की डायरेक्शन में, तो नीचे हो जाएगा तुम्हारा लेफ्ट और फिफ्टीन मीटर, ठीक है, ये फिफ्टीन मीटर, ओके, ये हो जाएगा फिफ्टीन यहां तक। अब देखो समझो ये क्वेश्चन बन चुका है हमारा, अब इसको बताना कैसे, पूछा क्या लास्ट में, पहले देखो now how far is the from starting point, starting point तो ये था जो मैंने सर्कल किया था और एंडिंग पॉइंट ये है, और इसकी और इसकी बीच की डिस्टेंस बतानी, ये हम कैसे बताएं, तो समझो बात को बहुत अच्छे से। देखो टेन मीटर पहले ऊपर गए थे नॉर्थ की डायरेक्शन में, वहीं से हमने राइट टर्न लिया था, टेन मीटर गए थे, अगेन लेफ्ट लेके फाइव, अगेन फिर फिफ्टीन लेफ्ट, फिर फिफ्टीन लेफ्ट। तो मुझे एक बात बताना, अगर ये टेन है, ये डिस्टेंस कितनी है, टेन है, और टेन के बाद जब तुम इधर टेन गए तो ये भी टेन हम कह सकते हैं, इसके सामने टेन और ये फिफ्टीन टोटल है, तो फाइव एक्स्ट्रा रहा होगा। ये वाला अगर टेन है, देखो ये वाली डिस्टेंस कितनी है टेन, तो ये कितनी रही होगी, इतनी, इसके सामने वाली, तो कहोगे ये वाली भी टेन रही होगी ना इतनी, तो एक्स्ट्रा कितना चल के आया फिफ्टीन यानी फाइव, एक्स्ट्रा कितना चला है फाइव चला है कि नहीं चला है? और यही अगर फाइव चला है तो ये डिस्टेंस जो इसके इसके बीच की है वो कितनी हो जाएगी, फाइव मीटर हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। और ये वाली डिस्टेंस उसने फिफ्टीन जो बोला था, फिफ्टीन मीटर ईच लेफ्ट, देखो फाइव फिफ्टीन एंड फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन है कि नहीं ये डिसाइड करते हैं। देखो अगर ये डिस्टेंस कितनी है टेन है, है ना, ये डिस्टेंस टेन है इतनी यहां तक, और ये वाली डिस्टेंस कितनी है फाइव है, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी फाइव, ये भी ये वाला जो कलर चेंज करके हम क्लियर कर रहे हैं। देखो अगर इस वाले डिस्टेंस को देखो तो ये कितनी हो जाएगी फाइव हो जाएगी, ओके, और ये वाली डिस्टेंस कितनी है टेन है, तो टोटल कितनी हो जाएगी टोटल फिफ्टीन, और ये फिफ्टीन, यानी हम कह सकते हैं ये वाला पॉइंट ये पॉइंट एक दूसरे के बिल्कुल एग्जैक्ट सामने है, तो इनके बीच की डिस्टेंस बिल्कुल क्लियर है, वो कितनी आएगी फाइव मीटर आएगी, जो ऑप्शन में दे रखा है ए, ठीक है, फाइव मीटर बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या बात है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लें, बहुत धमाकेदार क्वेश्चन है ये भी, देखो कितना गजब का क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन करने के लिए पहले एक बेसिक बात सुनना, क्वेश्चन करना है तो पहले बेसिक बात समझो आखिर है क्या। A is fifty metre, fifty metre कहां, नॉर्थ वेस्ट ऑफ बी। पहले एक बार डायरेक्शन अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं, सुनना। ये अगर क्या है, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, और ये क्या था साउथ और वेस्ट।
इसके बीच की डायरेक्शन को क्या बोलते थे? नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन के बीच को नॉर्थ ईस्ट बोलते थे, और ईस्ट और साउथ के बीच की डायरेक्शन को साउथ ईस्ट बोलते हैं, वेस्ट और साउथ की डायरेक्शन के बीच को साउथ वेस्ट बोलते हैं, ऐसे ही नॉर्थ वेस्ट की डायरेक्शन के बीच को नॉर्थ वेस्ट बोलते हैं। अब बात को समझो, उसने बोला है ए जो है 50 मीटर डिस्टेंस पर है किससे? नॉर्थ वेस्ट, किससे? बी से। जहां पर बी बैठेगा, मान लो ये बी है, तो उसके नॉर्थ वेस्ट में किसके? बी के, फिर वो भी 50 मीटर। तो यहां से अगर नॉर्थ वेस्ट की बात करें तो नॉर्थ वेस्ट तो ये होता है, है ना। नॉर्थ वेस्ट क्या है? नॉर्थ वेस्ट देखो ये वाली डायरेक्शन, तो हम बी को अगर ये वाला ओरिजिन पॉइंट ले लें तो यहां से ऐसे समथिंग होगा और इसके बीच की डिस्टेंस 50 मीटर, ओ ए यहां बैठेगा। ये बात बहुत अच्छे से समझना है। जहां पर बी उसी के नॉर्थ वेस्ट में 50 मीटर, बिल्कुल क्लियर। देखो अगर यहां बी बैठेंगे तो नॉर्थ वेस्ट में 50 मीटर की डिस्टेंस पर। ऐसे ही सी देखो, C is 50 metre north east of B, जहां पर बी बैठेगा तो नॉर्थ ईस्ट देखो ये है, नॉर्थ ईस्ट ये है, तो यहीं से नॉर्थ ईस्ट वो भी 50, यानी ये कह सकते हैं यहां पर सी बैठेगा और इसके बीच की डिस्टेंस भी कितनी है, 50 है। क्लियर है ना? ये डायरेक्शन इसके बीच की क्लियर देखो समझा दिया है, ऐसे ही बैठाना। इसके बाद देखो B and D is 50 metre south of B, जो भी देखो सॉरी डी जो है 50 मीटर तो है किसके, साउथ ऑफ बी, जहां पर बी बैठा है वहीं से देखो, जहां पर बी बैठा है वहीं से साउथ में कौन बैठेगा, डी बैठेगा, और डिस्टेंस उसके बीच कितनी है, 50, यानी ये बी इन तीनों से 50 50 मीटर डिस्टेंस पर बैठे हैं, डायरेक्शन अलग अलग है। ये बात क्लियर है, डायरेक्शन अलग अलग है। इसके बाद देखो पूछा क्या है, तो मुझे बता दो who is the east direction of A, A के ईस्ट में कौन बैठा है। देखो ए के ईस्ट में कौन बैठा है, अगर ये 50 मीटर और ये 50 मीटर और डायरेक्शन क्या है, देखो ऐसे और ऐसे, तो हम ये कह सकते हैं ये एक दूसरे के एकदम एग्जैक्ट सामने ऐसे बैठे हैं। तो ये देखो एक दूसरे के एकदम सामने ऐसे बैठे हैं, और बोला क्या है कि ए के ईस्ट में, अब जिसका पूछेगा उसको ओरिजिन पॉइंट पे लेके आओ, यानी ए से, यानी कि बोला है फ्रॉम ए, ठीक है, ऑफ ए सॉरी, तो ए से कहां, सी कहां बैठा है, ईस्ट में, तो ईस्ट में सी बैठा है कि नहीं बैठा है, यही पूछा था, who is the east direction of A, A के ईस्ट में जहां ए बैठेगा उसका ईस्ट, देखो ए बैठा है, मान लो हम ए हैं, मेरा ईस्ट कौन, मेरे लेफ्ट के साइड में है, ठीक है, तो ए का ईस्ट इस डायरेक्शन में, तो आंसर क्या आएगा, आंसर सी आएगा, जो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, आज की अपनी क्लास यहीं तक रहेगी, अगली क्लास में एक नए डायरेक्शन का नया जो पैटर्न या नए टाइप के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद।
अरे अरे अरे, एक बात तो भूल ही गए तुमसे कहना, अरे वीडियो देख लिए है तो चैनल को सब्सक्राइब कौन करेगा, और वीडियो अगर पसंद आई है तो बिल्कुल लाइक करें, अगर कहीं तुम्हें लगा कि कमी रह गई तो कमेंट में जरूर बताएं, ठीक है, और अपने दोस्तों को शेयर भी करना है। ओके, मिलते हैं अगली क्लास में, जय हिंद।